कि हलो गाइस मैं सुरस राज अपनी यूट्यूप्चनल पिपर हैकर में आपका स्वागत करता हूं राज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं बीर इंट्रेंस एक्जाम 2021 के लिए मौश्ट इंपोर्टेंट कोश्चन जो हम 500 में से 50 का हमारे टार्गेट रहता है आपको पता ही है 500 में से 50 का तो वही वीडियो चल रहे है डेली आप अटेंड करिए मैं आसा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आए कि सब्सक्राइब करेंगे पहली बात करने वाले हैं यहां बोला गया है अब जानते हैं अब जानते हो अब तिड़ी का पर वहाचन क्या हो सकता है अब अब बश्यम्हां रहते यह फिर भक हैं फिर दल के अंतर रहते हैं यहां होगा तो यहां नहीं है तो फिर अगले दल होगा तो दल बनाके रहते हैं तो क्या हो जागा वहुबचान तो आप को गए क्या हो जागा टिड्डी दल हो जाएगा किसकी रचना कर की किरति किसकी है आपको इबताना है पूस्टा का नाम आपको बताना है किसकी रचना है रचनाकार का नाम आपको बताना है है सभी लोगों के आंसर राइट आना चाहिए बहुत ही बड़ी है जिसने भी option number D दिया है परमसत्त आंसर है कनहिया लाल मिस्र ठीक है पिर वहा कर हो जाएगा option number D परमसत्त आंसर है next question आपसे पूछा गया इस question को देखिए दिये गए बिकलूप में से कौन सा सब इस्त्री लिंग नहीं है आपसे इस्त्री लिंग नहीं पूछाए आप देख लीजे आपको देखिए तीन तो पुलिंग दे रहे होंगे और क्या है एक इस्त्री लिंग है तो से पूछाए तो इस लिंग कौन सा नहीं है मतलब कि पुलिंग आपको पुलिंग देखना है ठीक है बताइए मेरी चिल्खा जील होगा, मेरा चिल्खा जील नहीं होगा मेरी सबजी होगी, ठीक है और मेरी मुंदेली मेरा बुंदेली नहीं होगा, मेरी मुंदेली होगी तो क्या हो सकता है इस का अंसर अरे अब तो देद हो न अनन्नास हो जाएगा न, मेरा अनन्नास यह क्या फल का नाम है, मेरा, मेरा नन्याज मेरी नन्याज नहीं होता, option number क्या रहने वाला है एप परम सत्ता अंसर है next question आपको चलते है, इस question को देखिए आप देखिए यहाँ सरवदा ठीक है, अब एक बच्चन रहने वाले कौन सा होगा, देखिए सरवदा में आपको एक बच्चन रहने वाला शब्दा आपको बताना है हाँ, सरवदा एक बच्चन रहने वाला शब्दा आपको बताना है सरवदा को मतलब क्या होता है, सामेशा मतलब कि सदैब, सरवदा को यहाँ सदैब बोला गया है सबस्क्राइब एक बच्छन रह सकता है जनता पिता का पिता का पिताओं हो जाएगा प्रेम से दूद्ध पिए हनुमनता चली आग होई भर सा ठीक है न यह सब क्या है यह हमीशी एक बचन रहते हैं तो ये क्या हो गए हूफ जंता क्या है एक बचन गार स्रवध सरवधा broken मतलब कह मतलब है सदयर सदय रहने वाला सब्चन को रहने वाला शंतर है थो तो देखिए ऐसा कौन से महाबरा है? आप कोई बताना है? महाबरा आप लोगार दे नहीं, महाबरा बताना है. हाँ. कहते हैं, पत्थर की लकीर होना, यह क्या महाबरा है? पत्थर की लकीर होना, बेलकुल, यह महाबरा होता है. कहते हैं, पत्थर की लकीर होना क्या होता है? म टले अंधेरा तो जो वविट चल रहा है वहाँ अंधेरा है समझे यह हैं हमें महाबरा पूंचा हे पत्तर की लकीर हो तो ऐसका अर्थ कि बात करें तो तो यहां UTSतर होना है यह कहUSE करते हैं अब बाकी कि आप उनके नो देख रहे यह क्या है लोककती है लोककती है वोसस्य को टिक है तो कही न न नेक्ट कोशन को चलते है इस इसकोशन को आपको देखना है इसमें आपको положूं बताना है ठीक है हां द Way कर द्रकाभ न बताना तरह beethoven स्कार्फ भर बताने हैं क्या रहने वालवग् 1 है क्ल बहुत ज्यादा या सुपर पार फासट जेए कल इसको देखो ठीक है तब स्कार्फ हो लोगेर लोगे दाना इसका रहना है अचिक है न क्या चुक्ति ब trip n करेंगे तो क्या होगा निर्माड होना मतलब किसी का निर्माड होगा ठीक है जब नस्ट हो रहा हुआ हो जाएगा तो ऊसका निर्माड हो जाएगा ठीक है ने लुए को देख़ें नीचे दिए बाक्यों में समान भूतकाल बाक बताना है आपको देखिए भूतकाल बताना है देखिए भूतकाल क्या होता है जोसे पास्ट कहते हैं यही तो बोला जाता है पास्ट को तो बूतकाल बोलते हैं तो यहां भूतकाल क्या होने वाला है बरसा हुई बरसा हुई मतलब क्या है कुछ समय पहले बर्षा हुई थी लेकिन हमसे पूछा क्या है समान भूतकाल समान भूतकाल मतलब क्या है विलकुल अभी जस्ट अभी खतम हुई है जैसे कि बर्षा हुई बर्षा हुई क्या है यह समान भूतकाल हो जाएगा ठीक है कुछ समय पहले बर्षा हुई तो कुछ स ये समान हो जाएगा ये पूर हो जाएगा बरसा हुई थि ये पूर्ण हो गया ये पूर्ण बहुत काल के अंतर करता आएगा ठीक है बरसा अभी ठीक है तो option क्या रहेगा यहां हमारा जो समान भूद काल रहने वाला option नमबर ए प्रमसत्ता अंचर है next question को चलते हैं गया सब्सक्राइब सर्बनामिक विशेशन हो जाएगा option number जिसने भी सीदिया परमसत्र क्योंगी कोई क्या है कोई जो सज्जन है वो क्या है पक्का पता नहीं है पताना कौन सा व्यक्टि है मतलब निश्चित व्यक्ति नहीं है वो क्या है बताना है, बताईए सब लोग, घमंड दिखाना, पारा ना उतरना कहलाता है, नहीं, सांत होना, नहीं, कह सकते हैं, हद कर देना, नहीं, आसांत होना, पारा ना उतरना, आसांत होना कहलाता है, क्या कहलाता है, अब तु सांत नहीं हो रहा है, मतलब कि पारा तेरा उतर नहीं ह कहते हैं बहुत बहुत क्रोध है क्रोध कह सकते ना बहुत गुश्या कर रहा है तो आसांत ना होना क्या क्या आप्षा ना उतार ना ऑप्शन नमबरज इसने भी डीदिया परमजटांसर है देखिए हिंदी बडमाला में सोरो की संक्या कितनी होती है आहां टेके टोटल पूछतो होता तेरा हम सिट वर स्वरों की संक्राइ standpoint पूछ गई एक बताएंगेगे ज्याँ-गयारा् कि मताएंगे भई 11 हमेचे याद रखिए ठीक कितनी होते हैं इस बात को याधि रिए दो बाद को कभी आपको गलती नहीं करनी है ठीक टोटल बढ़ कितने होते हैं तो आपको बावन होते हैं ठीक है जिसमें 11 सोर होते हैं 33 होते हैं बावन होते हैं इस कोशन को देखिए इस कोशन को सभी लोग बताएंगे इस कांसर क्या रहने वाला है इसने भी option number B दिया परमसरतांसर मेरे पास कहानी की अनेक पुस्तके हैं यह क्या है एक बिल्कुल सुद्वाक है ठीक है ना और बाकी सबसुद्वाक है नेक्स कोशन को चलते हैं इस कोशन को देखिए यहां कह रहा है ओहू बहुत कठिन समय आया है इसलिए इस बाक में कह रह लगाते हैं यह आश्चरी चिन विसमियादीबोदक चिन लगाते हैं इस प्रकार का गंड़ा और नीचे बिंदी विसमियादीबोदक चिन नमर क्या होगा सी परमसरतांसर होगा नेक्स कोशन आपसे पूचा गया है किस बर्स हिंदी को राजभासा के रूप में मानता दी गई थी तो कौन से बर्स है जिसे क्या हिंदी को राजभासा के रूप में मानता दी गई थी सभी लोग उताएंगा है हाँ यह तो सभी को दिखे 14 सितंबर को दो दी गई थी उसके बाद कब दी गई थी सभी लोगो आनसर आना चाहिए बिलकुल उनिस सो और चास को ठीक है नेट्स को जलते है और यह राजभासा कौन से आर्टिकल के तुरू आती है तो आर्टिकल की जब बात की जाए तो आर्टिकल आती है तीन सो ततालिस से लेकर 301 के तहर्ट इस बात को याद रखें कि यहां से कोशन वदता है नेक्स कोशन अब पूच लेता कि मानता यह मलब कि राज भासा कौन से अर्टिकल के दूर रखी गई है तो आपको जो मांतर दी गई है चौदा सितमर उनिस सो नंचास को वो कौन से दीगे तो आपको 343 के तार हिंदी भासा क्या है वो राज भासा बनाए गई और साथी साथ क्या बनाए गया था उसमें और जो फिक्षा करता है ठास को सब्सक्षा कि इसको मांतर बतनी आदहार पर आपको सुध शब्ध पहकानना है मतलब कि मेनक कुछ नलत L हो किसी खरक सी लिखेंगे जब हम अपको मेरत्तियों नहीं देंगे किस प्रकार से लिखेंग है सभी के परमसतांसर आना चाहिए इसमें कोई दिक्कत नहीं है बहुत ही बड़ी है जिसने भी option number क्या है मिर्तिव डंड मिर्तिव डंड किस प्रकास लिखा जाता है option number जिसने भी cdf परमसतांसर है next question को चलते हैं इस question को देखे यहां कह रहा है दो या दो से अधिक देखिए आप चाहते हैं express class करा हूँ तो आप मुझे comment करना ठीक है मुझे बताना कि सर express class करा है करो मज़ाता है यह दि दिले दिले चलाए और तो बता देना यहां कह रहा है दो या दो से अधिक ठीक है आपको बताईए तो क्या उस परीबरतन को होता है तो उसे क्या कहते हैं संधी विछेत कहा जाता है या फिर संधी कहा जाता है देखिए जब बर्णों की मेल की बात की जा रही है बर्ण के मेल क्या होता है मतलब आपस में जोड़ना जब आपस में किसी चीज़ को जोड़ते हैं दो या दो सब्द आपस में जोड़े हैं मतलब कि एक सब्द लिखा है कोई भी माल लीजे ठीक है यहाँ इस प्रकार से हमने भी लिखा था मिरत्यू प्लस दंड यही तो था मिरत्यू डंट अब इन दोनों को मिलाएंगे तो क्या है आपस में इन दोनों को यहाँ बोला गया है समीपर्थ वर्ण मतलब कि आपस में जो समीप बाले जो वर्ण देख रहे हैं इन दोनों के दिए मिलाये जाता है तो क्या होता है उसे संधी कहते है जब मेलने को संधी तो कहेंगे ठीक है तो मेल से जो परिबरतन होता है उसे क्या कहेंगे संधी कहेंगे option number a परमसत्तांसर है next question बोल रहा है कौन सा सब्द रक्त का समनार्थी नहीं है रक्त का समनार्थी नहीं है आपको बताना है रक्त का समान अर्थ वाला नहीं है कौन सा है बदाएए लहू लहू को तो भी रक्त कहा जाता है रुधर को भी कहा जाता है रिपू को क्या रक्त कहते हैं रुधर कहते हैं यह बताएए रक्त को लहू तो कहते हैं लहू बहरा है हां और ये रुधिर भी कहते हैं उसके बाद में क्या को शोड़ित बोल सकते हैं क्या रुधिर को शोड़ित बोल सकते हैं सभी लोग बताइए इसका आंसर क्या रहने वाला है सभी लोग कमेंट सेक्षिन आंसर देंगे रुधिर को देखे रक्त की बात क्या है रुधिर कहते को मुल रहे हैं, ठीक है, रख्त के भॉन कौन से होसा हो जाएँगे, धै के रुदेर हो जाएगा, लभू हो जाएगा शोश्र खूँण और लो हित लोहू भी बोलते हैं, लेकिन रिपू क्या है, रिपू रख्त का क्या है, समनार्थी नहीं है, बलकि किसका है, रीपू सत्रू को बोलते हैं, रीपू किसको बोलते हैं, सत्रू को, याद रखिए, रीपू का समनार्थी है, वो सत्रू का है, सत्रू बोलते हैं, सत्रू का क्या है, समनार्थी का है, रीपू होता है, नेक्स कोशन को चलते हैं, अल्प ब ब्राम की बात करें, अर्ध आदा ब्राम, तो अर्ध ब्राम का चन ये होता है, ठीक है, और अपूर ब्राम का इस प्रकार से होता है, और अल्ब ब्राम की बात करें, तो ये होता है, option number जो आपने दिया है, बी परम सत्तांसर है, जिसने भी option number बी दिया है, परम सत्तांसर है, next Qoshan को चलता है," इस Qoshan को देखिए इस Qoshan को आजहाने वाले बढ़吧 यह पहले और दूसरे आते है विसाथ थीरःइस पांच पक्षोध स compared प्रहसी को हो डिखboys, वह सकत्त है ,ование आजही है डिया है , चारा के बढ़ा है , आप देखिए उसका पहना पहले है तो दो देखें बाते में आता है गा सीरे नंबर पर आता है घक है और गा चौन से privilege आता है ये आता सबसे पहले पर आप पर होता है क्या थे महत प्राण DR होते हैं पहला कह एक ऑना पहला दूसरा स्वारी पहला तीसरा और पाँच मा यह अल्पराण कहलाते हैं तो पहला महापराण आपको देख लेना है ठीक है जिसमें कहा है थोड़ी ज्यादा खाहा एज धुड़ी बाईयू निकलती है सबी लोग बताएंगे इस कांसर क्या रहने वाला है देखिए दूसरा और चौथा महाप्राण कहलाता है तो आपको याद गोना चाहिए दूसरे नमबर पर देखिए का, खा, गा, गा, अना आप आपको ओगे जो खा और ये गाए ये दूनों क्या है? महाप्राण है तो आपको देखना है दूसरे नमबर पर चौथे नमबर पर जो आता है तो ता तो पहले नमबर पर आता है ता और था, था था आता है दूसरे नमबर पर ता था, ता और दा आता है तीसरे नमबर पर तो यह नहीं होगा, तो option number हमसे क्या बूचा है, चौथे number, दूसरे चौथे number बज़ आता है, वही answer होगा, तो option number C, परमसत्त answer होगा, option number C, परमसत्त answer होगा, next question को चलते हैं, यहां देखे, भलाई में आपको प्रत्त बताना है, तो भलाई में प्रत्त कौन सा है, भलाई में लिए परमसत्त आंसर है, next question को देखे, next question आपके सामने आ चुका है, यहां देकिन इमेन क्लम से कौन सी बोली उत्तर प्रत्त की नहीं है, देकिन, अपसे पूछा गये, तो उत्तर प्रत्त की कौन सी बोली नहीं है, अब देखे, बिरज भासा, यह तो मत्रवा की है, आपको मेवाती कहा है अब देखें मारो मेवाती को यह राजिस्थानी भाहसा है यह कहा कि यह राजिस्थानी भाहसा है याद रखिए राजिस्थानी भाहसा यह ठीक है यह कहुंची है राजिस्थानी मेवाती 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 को मैंने ट्रिक से आपको याद रख बोली जाती है बाकी यूपी में नहीं बोली जाती है लेकिन आ पने लिए बनारस बहुट पर रहें से तो इस पर परकार से आप तो तन बहुस्जञ की और इसने गोड़े क tapping to कि अ香ी कि ऑइ ने चलते हैं सुमरन को !!!!!! कभी output कभी बिरहमचारी चोर इसमें अलंकार आपको बताने हैं इसका आंशर क्या रहने वाला है देखे, मैं आपको बता दू रूपक अलंकार हो नहीं सकता ना तो इसमें आरूप लगाएगा है ना ही उपमा अलंकार, सासी से कोई हो अनुपरास अलंकार हो नहीं सकता क्यों? क्योंकि ना तो इसमें बढ़न बार बार आए है तो बात तीनों खत कम हो गए, तो क्या होगा, स्लेश मलंकार, स्लेश में क्या है, सुबरन, सुबरन का मतलब क्या है, देखे एक सब्द एक बार आए, मतलब कोई सब्द एक बार आए, लेकिन अर्थ उसके अनेक हो, अर्थ मतलब कि दो अर्थ निकलते हो, मतलब अनेक अर्थ तो सुबरन का कभी के लिए बोल रहा है कि बाई जो कभी है ना अच्छे सब्द की लिए बोला गया है मतलब कि कभी के मर्द मालब सुरण के लिए मतलब खोज़त फिरत कभी मतलब कभी क्यों कहा है सुबरन मतलब एक अच्छा सब्द के लिए बोला गया है और यहीं ब्रह्मचारी की बात की जाए और यहीं देखिए सुबरन ब्रह्मचारी इसका मतलब हो जाएगा जैसे कि गोरे रंग वाली इस्तरी होनी चाहिए ठीक है सुबरन का मतलब हो गया ठीक है एक तो कभी मतलब की अच्छे लोगों की बारे बता गया है कभी क्या अच्छो लोग हो गया एक ब्यवशारी की बात कर रहा है तो क्या है एक सुबरन मतलब की अच्छी सुबरन बता गया तो चोर का मतलब क्या होता है आप से मूझा गया है आयादी संदी का उधार्ण है बताइए आयादी संदी कौन से होती है देखे जहां मैंने क्या कहा कहा जाए आप आजाए आए आजाए वो क्या होता है आप आजाए वो आयादी संदी होती है होती है नहीं होती है मझे बताओ है ना तो क्या हो जाए अब देखें जामें क्या है यहां देखें दो मात्राइं एक ही मात्राइं यह क्या है ब्रद संदी है उन्नती क्या है अन्न तो आना नहीं चाहिए यह तो वैजी घतम हो जाएगा महिंद्र माना बेंद्र हो जाएगा एक मात्राइज में गुर संदी हो अप्शेन नमबर क्या रहए नेवाल है ये परमस्ते अंशर हो जाएगा यदि इसका मैं करूँ तो किसका हो जाएगा पाव क्या हो जाएगा अप पावक क्वपलस मज़बंस हो था हुआ है देखिए अब आया हुआ है अब आया हो जाए आया रिस संदी हो आपको पता ही आ यहां देखो पीछ में लगा वा तुरन तब लगा दोगे यह क्या है गोर संदी हो जाएगी उन्नति की दुबाती स्थाइभाब नहीं है Vietnam करें दो निर्वेट क्या होता है होता ठीक है करून रस होता है इस थाइभाव थोड़ी होता है इसका तो अप्शन नमर क्या होगा ऑप्शन नमर डी परमसत्ता अंसर होगा क्या हो जाएगा ऑप्शन नमर डी क्योंकि यह रस होता है इस थाइभाव नहीं होता है इसका इस थाइभाव क्या होता है इस थाइभाव मुहाबरेक अर्थ क्या होता है अपने को संकट में डालने वाला जो अर्थ है इसका आपको बताना है मुहाबरेक अर्थ क्या रहने वाला है सभी लोग बताएंगे अपने को संकट में डालना बिल्ली के गले में घंटी वांदना भैस के आगे बीन बजाना बताएए हां मक्य कि हमारना कहते हैं आपने को संकट में डालना नहीं भीगी बिल्ली बनना सभी लोग बताएंगे इस का अंसर क्या रहने वाला है अपने को संकट में डालना कहते हैं बिल्ली के घले में क्या घंटी मांदना यह होता है अपने को संकट में डालना देखिए भैस के आगे बीन ब लेकिन वो सुनना रहा है तो कह रहा है यह साला नहीं मानेगा भी भी बिल्ली बन गया तो यह क्या है डरना तो यह संकट में डालना है तो क्या हो जाएगा बिल्ली के कर्याथ के लिए अच्छा नहीं है इस रहे खांके चुण देखर हैं भर है तो क्या है अंसर देंगे क्या रहने वाल सोब людей बात करें से अंसर क्या क्या दें रहा रहां करें राद रहाया सबसाइए तो क्या हो कि काल की बात करें काल के साथ ही तो लगा हुआ है क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा फिर गदुंश क attention पतारर एस कंदो CHRIS होते हैं अब जो समू बदाते हैं एक दूसरे को एड कर लेते हैं और ऐसे और या ऐसे कुछ होता है तो होता है समुच वोदा को ठीक है ना तो क्या भर क्या है एक काल बाचक के रिए विश्य सब्सक्राइब सब्सक्राइब निर्मित हो सकता है उपकार यह लगे तो क्या होगा उचारण हो जाएगा कौनसा सब्सक्राइब यहां बोला गया गया है सवरग में आपको संदी विचे बतानी है सवरग का संदी विचेत नेक्स को चलते हैं यहां कि निमनेक सब्सक्राइब बताना है इस तुल का बिलॉम बताना है इस तुल का बिलॉम क्या हो जाएगा प्रम सतान सब्सक्राइब बताइए निमनेक सब्सक्राइब बताएगा चौपाई जो चंद होता है उसके पिरतिक चरह में जो मात्रा होती है वो होती है चौपाई देखो चो कहते हैं चो का मतलब क्याता है चार चो कर चार कहते हैं और पाई पाई किसे कहते हैं जिसपे स्क्वाइल लगा होता है तो चार चौप सोला हो गई यह याद है ट्रिक करन में अलग अलग होती है अर्द को ब data यहां देखे यह था-त्र दान करना चाहिए इसमें आपको समास बताना है तो यथा सक्ती में समास बताना है कौन सा रहने वाला है देखिए यथा तथा मैंने कहा न यथा पिर्ती मैंने कुछ ऐसे सब्द जो पहले क्या हो पिर्ते लगे हो ठीक है पहले शक्त प्रदिलो को क्या होता है देखिए अब मैं काटने की बात करूँ तो इसको काट के भी कर सकते हो देखिए बहु भाव समाज हो नहीं सकता दूंगो समाज गिंती आई ही नहीं है तत्पुर समाज होगा नहीं एक यह समाज हो जाएगा जिसमें उप्षर्ग लगा होता है थीक है तो 익ने सक्जव का नहीं रहने और समाज हो जाएगा यथा वगराया एसा कुछ उप्षर्ग आजाये यह ता यह फिरती एसा कुछ उप्षर्ग और नम्र क्या है ओको आपको परियाबाची बतार या मैं वितिक के इसका परियाबाची का हो सकता है कि सबी even बताएं इसका आंसर किया रहने वाला है यहां के रहां छागी हरो यह लोगे दखिए बिसिक के परियावाची बहुत सारे होते हैं जैसे कि बाड जो होता है बाड आ जाती है वो बिसिक होती है ठीक है यह option नबर भी परमसत्ता अंसर होगा बाड हो जाएगा सायक हो जाएगा नाराच हो चाएगा और सिलीमुक हो जाएगा और शर भी इससे बोलते हैं बिसिक को option लगाने के लिए अप मेरे का यूज कर लीजे है। प्राण बिल्कुल ठीक है। ये हमेस्था बहुबचन रहता है। मेरे दिखे मेरे गोडी मेरे गोडी होता है नहीं होता है। मेरे चुणियां नहीं कह सकते हैं लगा लेगा करो, आंसर आपका सती गाएगा, कोई किसी का रोक नहीं सकता, आंसर को आने के लिए next question आप से बुला गया है, कि के लिए किस प्रकार का उपसर्ग है, देखिए के लिए किस प्रकारक है वो कारक आपको पसर्ग बोला गया है, तो कार्ण कोंचा होने वाला यह बताई है के लिए किसका है करताने कर्म को कर्ण से संपरदान के लिए अपादान से अलग संबंद का किके अधीकर में पर है अब अधीकर तो हो नहीं सकता में पर के लिए पूचा गया है के लिए कौंचा का रग होगा के लिए कौंचा का रग हो सम्पर्दान से कोई अलग हो रहा है तो से होना चाहिए करन छुद को मत फोड़ो उसको जदा कंफ्यूज वाले जो मट पकड़ा करो सीधे पूछ रहा है जो मैं बर्ड है उसका वो देखा करो तो कारक कौन सा है आपको और आप्शन में पहुंच जाए करो तो समपरदानों चारा को जाए के लिए इसको देखी यहां प्रतेक्षर में कितने वन होते हैं आप देखी यार मन हरन जो कितने चलना होते हैं और कितने चलना में हैं तो मॉप्षा गया है तो यह तो यह बन पूछे कितने बन होते हैं आप से पूछा गया मन हरन की मंदर नहीं हो सब लोग यार मात्रे की शंद पड़ते हैं वर्ड शंद तो पड़ता ही नहीं है कि इंपोर्टेंट होता है कि बताओ कौन से रहने वाला इसमें एक अप्षय निवर सी परम से पांसर हो जाएगा नेक्स को चलते हैं यहां देखिए रीती बाचक के दिए विषिर्सलाग का मतलब क्वान बताईए कैसे मैंने बताया था टिक लगा के देखो कैसे więksोत का वहत कैसे बहूत तेज कैसे चल रहा हैं यहां वहां यहां वहां क्या तो beyond कर वह यहां वहां तो उस्थान की बात कर दी और बहुत आपको कितना देखिए कितना आपको बहुत तो यह तो परिमार बाचक के लिए बिस्टन की बात कर दी यह तो परिमार बाचक के लिए बिस्टन की बात कर दी अब देखिए जैसे तैसे कैसे वह जैसे तैसे तो तुमारे घर हैं हम कैसे आयो भी या हमारे घर है तो काओगे जैसे तैसे घर आए तुम्हारे कैसे तैसे बहुत मुश्किल से गिरते गराते लेटे लिटाते ठक गया हूं मैं समझे मेरी बात को तो क्या हो जैसे तैसे आए और गया है डी परमसत्ता आशर है ट्रेक लिख लो जबदस्त वाली है दोस्तों मैं बता रहा हूं इससे कुछ बाहर नहीं आने अब देखिए अरे वह अरे वह कितनी अच्छी बात कर देए अब हमारा अरे वह आश्चरी हो रहा है आश्चरी जहां होता है तो कौन सा होता है बिसम्यादी बोदक चिन कहा जाता है ऑप्शन नमबर ए परमसत्ता आशर है कुछ ज्यादा पढ़ो ही मत इसमें आंसुत मत पढ़ाओ टाइम बरबाद मत करो कोश्यों को देखो और आंसर दो खीके ना ज्यादा कुछ करने की दूरत नहीं है कि यहां कहा रहे है अपने सहरे पर रहने बाले के लिए एक सब्द में क्या कहेंगे कोई बंदा अपने सहरे रह रह रहा है तो से क्या कहेंगे आत अप्शन को देखे आप दिहान से देखना और आंसर देना है यहां कहा रहा है बरात का आपको तद्सम बताना है देखे अब बरात देखे बरात है अब यह किसी की बरात तो जा रही है बरात का ट्सम आपको बताना है यह मतलग क्या होता है दूला की यात्रा हो रही है बरयात बर बरयात वोलेंगे औप्शन हमाई इससनेभी डी दिया है पर्शता अनसर है औप्शन हमाई चूद्चन है नबब्खakukan अपके शाबने है कहा रहा है पैसे से मनुस्ष्ट की जीवन जीने की इच्छा क्या हो जाती है वलबती होती है ठीक है तो आपको यहां कहा रहा है रिखांग के जो बुदे रखा है रिखांग के सब्द दे रखा है जो बाके बुदे रखा है वाक्यांस उसमें एक सब्द बता रहा है जैसे कि जीवन जीने की इच्छा के लिए एक सब्द में हम क्या कहेंगे जीवन जीने के लिए कहता है जीवन जीने की इच्छा जैसे होती है उसे एक सब्द में क्या कहेंगे जीवन जीने की इच्छा की बात करें तो क्या होगा जीजी बीशा कहेंगे क्या रहने वाला एक प्रम्सत्तान से नेक कोशन आपसे पूछागे निम्नेकित में से कौन सा सब्द तद्वव है तद्वव सब्द का होते हैं जो हम लोग बोलते हैं ज्यादा कर देखें देखें प्राण की बात करें तो आप यह कोगे प्राण जहां राटंगा है वह तो हम होगा हमेशा यह विद्धा कि दי्धा क्या यह यक्ठ वान करें और गर इंस दोरों में से एक है अब मुझे रख्षा करना था रख्षा कर रूगहता यह क्या होगा व desarrollo तो देखिए रख्षा करने हम लेकिन रक्षा क्या हो जाएगा ये तीनों सब्सक्राइब क्या रहा है तो इस प्रिकार से देख लिया करो बहुत आसानी तरीके साब कोई भी कोशन बहार नहीं जाएगा यहां कह रहा है दूद का धुला होना कहते हैं दूद का धुला होना महाबरे करत क्या है तू तो बहुत दूद का धुला है तूने कोई पापी नहीं कर रहा है ऐसी बन नहीं है तू तो कहते हैं दूद का धुला होना ठीक है तो मतलब कि तूने कोई अब तक कोई द निर्दोश होना कहते हैं तो निर्दोश नहीं है दूद का धुला नहीं है तूद का धुल दुला होना महाबडेकर्थ क्या होता है कि निर्दोश होना यहां सभी लोग क्या दे रहे हैं निर्दोश नहीं है लेकिन आज कल कोई बात आ कि उसकी सबसे निर्दोश थोड़ी निर्दोश होथी है तो मैं तहिए क्या करता है वाली टेम इते हैं देखको यहां ते है बताना नहीं क्या होता है क्रोद आ गया बहुत बड़े बदा एक किसी को भी कुछ भी कर सकता हूं तो क्रोध क्या हो जाएगा इस ताइब आप क्रोध हो जाएगा इसमें कोई दिक्क्र दिना है मतलब सोच लेगी दुरूत ना पड़ेगी हर कोशन का राइट अंसर दोगे नेक्स्ट कोशन आप से पूचा गया है खान पान में कौन सा समाज है अब देखिए खान पान में कौन सा समाज है सभी लोग बताएंगे खान और पान अब तुम कोशन सकते हो हमने खाया और पिया समझ रहे हो खाया और पिया यह क्या होगा आपको कि इसमें क्या है पहला पत क्या है उप्शरक तो है नहीं तत्पुर्ष समाज होगा नहीं क्यों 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 इसमें क्या है दोन उपर प्रदान नहीं है और साथी साथ एक दूसरे क्या कर रहे है काकी का कयूज होगा नहीं है दुंगू समाज होगा नहीं क्यों किसमें गिंती नहीं है तो कौन सा लगा हो गया आप दोन समाज जिसमें क्या है पहला सब्द दूसरे सब्द का बिलोम सब होता है जिसे खाना और पीना तो खान और पान क्या हो जाएगा तो अंसमाज गंद रखा जाएगा option number ड प्रमसरत्ता अंसर होगा इसको देखें निमनेखित में से आपको क्या बताना है mean का समनार्थी बताना है mean का मतलब क्या हो जाएगा जहस हो जाएगा जहस को क्या कहते हैं मचली बोला जाता है मीन बोला जाता है अप्शन नमर एक लेकिन अली की बाद करें अली को भौरा कहते हैं पश्टपद की बाद करें इसको भौरा कहते हैं और सिलीमुक की बाद करें यह सब किसके हैं बहौरा के परेव कि भई बाला option क्या रहने वाल है यह option नमर एप रश्चान सरोंगा यह तीनों कि सब्सक्राइब को चलते हैं यहां देखिए आप अब देखिए। जहां जी और कि आजए जहां जी की यह तब तक ऐसा यह फिर जब तक ऐसे बढ़़ता आजाता तो हमें नीज़्टाबक क्या है मिस्रबा कि है अब देखिये यहां क्या है। इतिको की और की कैसा कुछ बताया बताई पहला आप ऐसे प्रकार से देखा है आप सबसे पहले देखेंगे जी की आपको इस बड़ में आया बाकी किसी में आया ही नहीं है देखो तो यह दो बाइब लड़की कहीं जा रहा ही तो यह कि आपकी आजाए मैंने कहा जी की जब तक तब तक ऐसे बढ़ आजए तो हमेशा क्या होगा मेरा विचार है कि हिंदी का एक सब्ताइक पत्र निकालू क्या होगा कि मैं सब्ताइक पत्र निकालू एक हिंदी का यह बोला गया तो जहां आप सिंपली देखो ट्रिक अपना हो जहां का की जब तक तब तक जैसे तैसे ऐसा कुछा जाता है तो यह मिस्रबाक होगा स्विक्त बाक में क्या होता है जहां तो एड किया जाते हैं मतलब कि एक बाक तो है उसके साथ दूसरा एक और है वो सेख्ट बाक कहलाता है जैसे कौमा लगा दिया हो या और अत्वा किन्तू परंतू ऐसा कुछ लिख दिया हो तो वह सब समान बाक में क्या था यहा था यहां मुझे बहां जाना था यहां तो यह सिंपल बाक हो गए बहपुस्त हो गए श्रलबाक हो गया है ठीक है बिल्कुल option नमर के रहने वाला की लगा देंगे मिस्रभाग में ठीक है मिस्रा जी की अब ट्रक लगाई निमनेक्ट में आपको वतनी के दस्टी से आपको सुद्ध सब्सब्स देखना है अब देखिए बरतनी आगी बरतनी का मतलब यह होता है कि सुद्ध बता दो करें अध्यन की बात करें यह बिल्कुल सत्व सब्सब्द है अध्यन देखिए अध्यन कर लो पढ़ लो कुछ पढ़ लो तो यह कि बिल्कुल सुद्ध होजाएगा option निमबर सी परमसाद लेकिन देखिए आग जो होता है अगामी के मतलब कि आने वाला अग जो अगले आ कोई दिन वो आगामी कहलाता है ठीक है अनूसरण किस प्रकार से लिखोगे अप अनूसरण कैसे लिखोगे अनूसरण यहां देखिए छोटा सा होता है बड़ा सा नहीं होता है अनूसरण इस प्रकार से लिखा जाता है यहां क्या हो छोटा सा होगा तो अनूसरण होगा अ हमारा किसी पर क्या है अधिकार है अधिकार नहीं है अधिकार होता है क्या होता है अधिकार होता है इस बात को आद रखेंगे नेक्स को चलते हैं यहां देगा 98 कोशन है आपको और क्या है देव सब्द का बहु बचर मता रहा है बताईए है कि क्या रहा है देव प्रसन होकर म आपनों क्या दिया बर्द यहां बोला है जो देव देख रहे हैं तो देव क्या होता है देव जन होते हैं लोग होते हैं बताओ देवता जो होते हैं लोग होते हैं यह फिर देव लोग होते हैं जन होते हैं फिर लोग होते हैं यह फिर गड़ होते हैं देव क्या होते हैं आप को कि देव जो होते ना गड़ के थूर रहते हैं मतलब क्या देव गड़ होगा क्या हो जाएका ऑप्शिन नमबर एप् से तांसरों का देवगर्ण हो जाएगा नेक्स कोशन को चलते हैं नियान में आपको असुद बाग पहचानना है असुद बाग कौन सा है बताईए मैंने उससे बात की थी सूरी पूरब से उकता है ये बात हर कोई जानता है तुम्हारे से कोई काम नहीं हो सकता आपको असुद बाग बताना है मैंने उससे बात की थी मैंने उससे बात की थी वो बहुत अच्छी लड़की है समझ रहे हो साधी कर लो तुम अड़ाक से कहते हैं न तो यह तो यह सरलवा सुद्वाक हो जाएगा अब क्या रहने वाले हैं आपको यह बताना है कहते हैं न सूर्य पूरब से निकलता है या उगता है बात वही है उगता है निकलता है ये भी ठीक है या बिल्कुल अच्छा लिखा हुआ है कोई दिक्कत नहीं है असद्वाक ही नहीं इसमें तीसरे बात हर कोई जानता है कि तू बहुत अच्छा है या तू बहुत बद्वाश है है ना तू बहुत बदमाशे स्याओं और तुमसे कोई काम नहीं हो सकता तो यह असुद्दाइगा option no d para sa tata anso रोजएगा हमारा दूर रहने वाला तुम से कोई काम नहीं हो सकता तुम्हारे से नहीं तुमसे कोई काम नहीं हो सकता तुम्होंड है को सब लोगो कमेंट सेक्षिन में आशर देंगा इसका क्या रहने वाला है आफ है आफ आफ देखिए कृर्ट्यम्म पोला गया इसका विलोम आपको बताना है क्रिट्यम्म vibes करों कि एसके करते कि रहिए मालब की उसको बनाया गया है निरमान किया गया है यह फिर कह सकते है नकली उसका अब इसका बिलूम क्या होगा। कोई मानब निर्मित प्राकिर्तिक निर्मितल निर्मित हो जाए गा के निकल से प्रकरतिक निर्मितल निर्मित को GALC नथा रहनेवाला मुझतर बमखिला किन लेखेए बराइम बताई है सलूए के क्लास ठीक modern आटिक आर दोस्तों को मिलते हैं नेक्ट-र 실ाय से लगए यूल को सस्क्राइब जरू करें, थैंक यू, लव यू सभी के लिए, गूड नाइट